Hello friends, this is Chetan. 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले से जो अपनी स्पीच दी थी वो तो आपने सुनी होगी, जिसमें उन्होंने गारंटी दी थी कि अगले पाँच सालों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। भ्रष्टाचार पर रोक लगाकर, गरीबों के कल्याण पर ज़्यादा पैसे खर्च करके और अपनी कैपेसिटी बढ़ाकर भारत ने ब्रिटेन को तो पीछे छोड़ दिया। लेकिन उनकी ये स्पीच सुनते टाइम क्या आपने सोचा है कि भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था आखिर बनेगा कैसे? इस बात में कोई दो राय नहीं है कि तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकतों में शामिल होना हमारे लिए एक बड़ी उपलब्धि होगी, लेकिन ये इतनी भी आसान नहीं है। अगर हम ये मान लें कि हमारी अर्थव्यवस्था अभी 3.5 ट्रिलियन डॉलर की है, तब भी हमें 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। रियलिटी में हमें तकरीबन सात फीसदी की ग्रोथ रेट हासिल करनी होगी। लेकिन जिस तरह से भारतीय रुपया अमेरिकी डॉलर के सामने गिरता जा रहा है, तो ये सात फीसदी दर नौ फीसदी पर पहुंच जाएगी। मतलब हमारी इकोनॉमी को नाइन परसेंट के हिसाब से ग्रो करना होगा, क्योंकि हमें तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने के लिए जर्मनी और जापान को पीछे छोड़ना होगा, क्योंकि ग्रोथ रेट उनकी भी अच्छी है, वो भी आगे बढ़ेंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम ऐसा कर नहीं सकते। But this goal is not impossible, और इसे पॉसिबल बनाने के लिए हमें कुछ ठोस उपाय करने होंगे। यदि हमें विकसित बनना है तो सबको साथ लेकर चलना होगा। हमें डिमांड बढ़ानी होगी जो कि अभी सुस्त पड़ी हुई है। इसके लिए हमें माइक्रो सेक्टर यानी सूक्ष्म उद्योग पर विशेष ध्यान केंद्रित करना होगा, क्योंकि हमारी टोटल वर्कफोर्स का 48% इस सेक्टर में काम करती है। इसका मतलब है कि इस तस्वीर को बदलने के लिए हमें सूक्ष्म उद्योगों की मदद करनी होगी, हमें उन्हें लोन डिस्ट्रीब्यूट करना होगा, हमें उन्हें मार्केटिंग के तरीके बताने होंगे, उन्हें टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करनी होगी, क्योंकि वो इन्हीं चीज़ों में तो पिछड़े हुए हैं। लेकिन दिक्कत ये भी है कि सरकार एमएसएमई के लिए जो घोषणाएं करती है उसका ज़्यादातर प्रॉफिट मीडियम इंटरप्राइजेस उठा लेते हैं और माइक्रो एवं स्मॉल इंडस्ट्री इन चीज़ों का प्रॉफिट नहीं ले पाते। इसके लिए समाधान ये है कि हमें जगह-जगह कोऑपरेटिव बनाना होगा। ऐसी संस्थाएं माइक्रो एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज को हर तरह की सुविधाएं प्रोवाइड कर सकती हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो, चाहे वो क्रेडिट हो, लोन हो या जो भी। इसी तरह हमारा फोकस एग्रीकल्चर पर भी होना चाहिए, क्योंकि किसानी अब घाटे का सौदा बनती जा रही है। इसीलिए किसान एमएसपी को तार्किक बनाने और स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की मांग करते हैं, लेकिन सरकार इस पर ध्यान नहीं देती, क्योंकि देश की 46% पॉपुलेशन अभी भी एग्रीकल्चर पर डिपेंड है। इसका मतलब है कि हम इस क्षेत्र को नज़रअंदाज नहीं कर सकते और जितना हम लेट होंगे हमारी कृषि की स्थिति उतनी ही खराब होती जाएगी। कहते हैं employment is an important measure of economic progress, मतलब रोजगार आर्थिक तरक्की का महत्वपूर्ण पैमाना है। और भारत में कैसी स्थिति है आप सभी को पता है। इसलिए विकसित भारत के सपने को साकार करने के लिए हर हाथ में रोजगार होना आवश्यक है। हमने मनरेगा के तहत तो ग्रामीण भारत में रोजगार मुहैया करवा दिया, लेकिन शहरों का क्या? मतलब ये कि इसके लिए शिक्षित युवाओं के लिए रोजगार गारंटी योजना को मजबूत बनाया जाना चाहिए। कुछ राज्यों जैसे राजस्थान ने ऐसा किया भी है, लेकिन ये कदम केंद्र सरकार को उठाना पड़ेगा। माना ये जा रहा है कि अभी 27 से 30 करोड़ जरूरतमंद हाथों के पास काम नहीं है। अगर हम इनके लिए पर्याप्त रोजगार की व्यवस्था कर सकें तो हमारी जीडीपी में 16% की ग्रोथ हो सकती है। आप सभी ये भी जानते होंगे कि सबके लिए सरकारी नौकरी संभव नहीं है। अभी देश में 43 करोड़ वर्कर काम करते हैं, जिनमें से करीब 3% यानी 2 करोड़ वर्कर्स सरकारी या किसी पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में काम करते हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा इस पार्टिसिपेशन को 4 से 5% तक बढ़ा सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा सरकार कुछ नहीं कर सकती। लेकिन सरकार ऐसा माहौल बना सकती है जिसमें एग्रीकल्चर सेक्टर को जीवन प्रदान किया जा सके, क्योंकि इससे एलाइड एक्टिविटीज में काम कर रहे लोगों को फायदा होगा और जो बेरोजगार हैं उनको भी काम मिल पाएगा। इसी के साथ भारत में करीब 6000 बड़े उद्योग हैं, यानी बिग इंडस्ट्रीज हैं, और करीब 6 लाख के आसपास एमएसएमई हैं। सरकार कारोबारियों के हित में जो भी कदम उठाती है वह दरअसल बड़े औद्योगिक घरानों के खाते में चली जाती है। कोरोना के बाद से इनफॉर्मल सेक्टर की डिमांड शिफ्ट होकर अब फॉर्मल सेक्टर में चली गई है। इसका मतलब है कि हमारा जो असंगठित क्षेत्र है, जो हमारा इनफॉर्मल सेक्टर है, वो पिछड़ गया है और हमें उस पर उचित ध्यान देने की जरूरत है। जीएसटी ने इस क्षेत्र को वैसे ही बर्बाद कर दिया। बेशक यहाँ टैक्स इनफॉर्मल सेक्टर पर लागू नहीं होता, लेकिन दिक्कत यह है इनपुट क्रेडिट जैसे लाभ फॉर्मल सेक्टर को मिल जाता है, जिससे उनका माल सस्ता हो जाता है। इसका मतलब है कि अगर फॉर्मल सेक्टर और इनफॉर्मल सेक्टर को आप देखेंगे तो फॉर्मल सेक्टर ज़्यादा अच्छी कंडीशन में है, उन्हें गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स का लाभ मिल रहा है, लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर में ऐसा नहीं है। देन एक अजीब बात यह है कि अमीरों के देश छोड़ने का भी हमें नुकसान हो रहा है, और इसका रीज़न ये है कि यहाँ का बिजनेस एनवायरनमेंट इतना अच्छा नहीं है। 2014 से 2019 के बीच करीब तेईस हजार वेल्थी पीपल ने भारत को छोड़ा और 21-22 में करीब 7000 लोगों ने ऐसा किया। अगर इसी तरह वेल्थी पीपल हमारा देश छोड़ते रहेंगे तो इंडिया के डेवलपमेंट को लीड कौन करेगा? इसलिए बिजनेस का कॉन्फिडेंस संभालना बहुत जरूरी है अगर हमें जरूरी विकास दर हासिल करनी है तो। इन सभी के साथ टेक्नोलॉजी का भी काम बहुत बढ़ जाता है। कह सकते हैं कि यहाँ तकनीक भी एक महत्वपूर्ण घटक है जिसमें हम पीछे हैं, क्योंकि हम अभी जीडीपी का 0.7% ही रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च करते हैं, जबकि कोरिया 3%, इजराइल 4%, ये देश हमसे कहीं आगे है। बेहतर तकनीक की वजह से अन्य कंट्रीज के प्रोडक्ट सस्ते होते हैं, इसलिए हमारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट कंपटीशन में टिक नहीं पाते, इसलिए डिमांड भी कम होती है।
और इसका खामियाजा हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को भुगतना पड़ता है। कहने का मतलब ये है कि हमें तकनीक में आत्मनिर्भर बनना होगा, क्योंकि अमेरिका, चीन, जर्मनी, जापान इन सभी क्षेत्रों में हमसे आगे है और अगर हमें इनसे आगे निकलना है, इन सभी एलिमेंट्स पर ध्यान देना होगा, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो बिजनेस इन्वायरमेंट हो, चाहे वो एमएसएमई हो, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो। कह सकते हैं कि हमें एक लंबा रास्ता तय करना है। कह सकते हैं कि हमें बड़ी ही नहीं, हर छोटी छोटी बात का ध्यान रखना होगा। और अगर हमें विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनना है तो इन सभी के लिए इंटीग्रेटेड पॉलिसी लानी होगी जो इन सभी मुद्दों को एड्रेस कर सके। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.